नमस्कार, Raaznama Duniyan में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पश्चिम बंगाल के संदेशखाली में हुए महिला यौन उत्पीड़न के मामले दबाने की कोशिश शुरू हो गई है। राज्य सरकार के अस्थायी कैंपों में एक हफ्ते में 1300 से ज्यादा शिकायतें आई हैं। अफसरों का कहना है कि इनमें जमीन हड़पने की 400 से ज्यादा शिकायतें हैं। जब उनसे यौन उत्पीड़न की शिकायतों पर पूछते हैं तो वो चुप हो जाते हैं। संदेशखाली के ब्लॉक एक के बीडीओ अरुण कुमार सामंत इन शिकायतों के सवाल पर दो टूक कह रहे हैं कि यह नहीं बता सकूंगा, कैंप खत्म होने का इंतजार कीजिए। जबकि एक दिन पहले अनुसूचित जनजाति आयोग ने बताया था कि उसके पास आदिवासी महिलाओं से यौन उत्पीड़न की 50 से ज्यादा शिकायतें हैं। सामंत से जब इस बारे में पूछा तो वे बोले, आप आयोग से लिस्ट ले लीजिए। फिलहाल कैंप में मौजूद कोई भी अफसर यौन उत्पीड़न के मामलों का आंकड़ा नहीं दे रहा है। सूत्रों के मुताबिक अफसरों को चुप रहने को कहा गया है। एक दिन पहले संदेशखाली पहुंची सीएम ममता बनर्जी के मंत्रियों ने महिलाओं से मुलाकात के बाद अफसरों को चुप रहने के निर्देश दिए थे। यहां कई महिलाओं ने मंत्रियों का विरोध किया था। इस बीच संदेशखाली मुद्दे पर विपक्ष के आरोपों में घिरी ममता ने 10 मार्च को कोलकाता में तृणमूल कांग्रेस की बड़ी रैली बुलाई है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।